बहुत आसान नस्का है और बस समझना है गलती ना करें कि यह काफी तेज नस्का है और उनको सबर करना होगा पांच साथ महीने लगातार इलाज करना होगा और नस्का यह 500 ग्राम अलसी ले लिजे 600 ग्राम लेजे जितनी भी चाहें आप ले लिजे उसे भून कर पौडर बना लीजे पौडर बन जाए तो एक गौंद आता है गौंड सिया जिसे काला गौंद भी कहते हैं इसको अलग से पौडर बनाके रखिए जब अलसी खाएं तो एक चम्मच चोटा चाय का चम्मच भले और इसमें दो चुटकी में जितना काला गौंड आए काला गौंड असली देना है घर पर पॉडर बनाना है इसमें मिला के खालिया करें पानी से और खटी चीज़े छोड़ दें और खुब बगवान से मदद मागें पांच साथ आठ महीने भी लगें तो इसे पूरा खताम करके क्योंकि ये दुनिया के दर्दों का सबसे बड़ा निस सब तमाम दर् दर्बे का पाइदा उठाने के लिए हमारे चैनल हकीम सुलिमान खान को सब्सक्राइब करें और बेल बुटन को दबाना ना भूलें ताकि हकीम सहाब के घरेल उन उसको से जादा से जादा आप फाइदा उठा सकें